Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and हम डिस्कस करने वाले हैं Class 12th Applied Mathematics के लिए न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 7 Integrals. अब ये जो इंटीग्रल वाला पार्ट है आपके पास कैलकुलस का पार्ट है, इसका पार्ट है कैलकुलस। अब कैलकुलस में क्या सिस्टम है भाई, अब देखो आपके मेनली जो मैंने आपको बताया था लास्ट में हमने चैप्टर डिस्कस किया था, एंड जो आपके पास ये 3 4 चैप्टर है जो कि कैलकुलस का पार्ट है, ये डिफरेंशिएशन हुआ, ठीक है, इंटीग्रेशन का हुआ, ठीक है, इक्वेशन जो हुई होगी आपके पास इंटीग्रल पार्ट के लिए है ना, डिफरेंशियल इक्वेशंस वाले पार्ट हुए, ये वाले जो आपके पास 3 4 चैप्टर्स का बंच है ना, ये लगभग मान के चलो 20 मार्क्स के अंदर आएगा। इसके अंदर 20 मार्क्स के अंदर आएंगे ये सारे चैप्टर का मतलब। अगर आपने एक भी चैप्टर स्किप किया तो आपको नेक्स्ट वन चैप्टर समझने में बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली है, मतलब मेरे हिसाब से समझ में आएगा ही नहीं। तो ये कैलकुलस का पार्ट है, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। चैप्टर्स थोड़े से लेंथी होने वाले हैं, फॉर्मूलाज बहुत सारे होंगे तो याद करने पड़ेंगे आपको लिख लिख के, तो प्रैक्टिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसका जो बेसिक पॉइंट है वो आपने क्लास इलेवेंथ में देखा होगा, I think differentiation करके एक चैप्टर था आपके पास। अ, मैं कौन सी बुक फॉलो कर रहा हूँ, M L Aggarwal. अगर आप इसी बुक से पढ़ रहे हो तो कोई इशू नहीं है, वरना आप बुक देख लेना। मैं इसी बुक को फॉलो कर रहा हूँ, वैसे आपको अदर बुक भी रेफर कर सकते हो, आरडी वगैरह भी आती है अप्लाइड मैथमेटिक्स के लिए, बट अपन यहाँ पर M L Aggarwal सॉल्व कराएंगे पूरी, ठीक है। M L Aggarwal में क्लास इलेवेंथ के अंदर आपका एक चैप्टर था, चैप्टर नंबर 11, ठीक है। वो चैप्टर नंबर 11 था डिफरेंशिएशन, वो आपने पढ़ रखा होगा। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो अपने क्लास इलेवेंथ वाले जो लेक्चर है ना, प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट करो, आप वो भी देख सकते हो, है ना। देखो मैं इसलिए बोल रहा हूँ, जब तक आपको डिफरेंशिएशन का कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा ना तो आपको इंटीग्रेशन नहीं आएगा। ये एक्चुअल में दू-, एक दूसरे के वाइस वर्सा है, एकदम रिवर्स। अगर आपको डिफरेंशिएशन आता है तो उसका जस्ट उल्टा करना होता है इंटीग्रेशन के अंदर। फिर भी मैं आपको यहाँ पर साथ साथ में डिफरेंशिएशन का कंसेप्ट भी बताता हुआ चलूंगा। फॉर्मूलाज जो अभी मैं आपको रिवाइज कराने वाला हूँ उसमें भी आपको दोनों कंपेयर कराऊंगा कि डिफरेंशिएशन में क्या फॉर्मूला होता है और उसका जस्ट रिवर्स इंटीग्रेशन में क्या फॉर्मूला होता है। क्लियर है यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स को? चलिए तो क्या देखने वाले हैं अपन यहाँ पर, एक्सरसाइज जो आपकी 7.1 होने वाली है उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, जिसमें हम लगभग सारे फॉर्मूलाज कवर करेंगे जो एंड तक यूज होंगे। ये फॉर्मूलाज केवल एक्सरसाइज 7.1 के लिए नहीं है, पूरे थ्रू आउट चैप्टर आपके लिए यही फॉर्मूलाज, अ, यूज होने वाले हैं। इन फॉर्मूलाज पे फोकस रखना है आपको, क्योंकि पूरा चैप्टर इन फॉर्मूलाज के आगे पीछे घूमेगा। चलें स्टार्ट करें। ओके, तो विदाउट डिले, और चैप्टर, जो भी चैनल पर न्यू स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो, लाइक तो आप कर ही दोगे सेशन एंड होने के बाद। चलिए देखते हैं यहाँ पर integration as an inverse, inverse process of differentiation. Differentiation का जस्ट इनवर्स है, उल्टा है। कैसे देखो, सबसे पहले आपको कुछ टर्म्स है जो पता होने चाहिए, है ना। जैसे आपको यहाँ पर ये इंटीग्रेशन के लिए ये वाला सिंबल हम यूज करने वाले हैं इस तरीके से, है ना। यहाँ फंक्शन के अंदर कोई भी यहाँ पर वैल्यू हो सकती है, एक्सपोनेंशियल हो सकता है, लॉग एक्स हो सकता है, या फिर कोई डायरेक्टली पॉलिनोमियल वाली इक्वेशन हो सकती है, और डॉट यहाँ पर लगेगा डीएक्स। याद करो जब हम डिफरेंशिएशन करते थे तो हम लिखते थे dy with respect to x, तो नीचे आता था dx, यहाँ पर मल्टीप्लाई में आएगा dx, है ना। तो integral of f with respect to x पढ़ेंगे इसको भी।
ठीक है, क्लियर है यहाँ पर। X आपके पास क्या होता है, वेरिएबल होता है, पता ही है आप लोगों को, ठीक है। और जब हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो जब उसका सॉल्यूशन होता है, इसके सॉल्यूशन के अंदर एक प्लस सी ऐड हो जाता है, कांस्टेंट बोलते हैं उसको, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखना। वैसे और भी सिंबल यूज होते हैं, सी वन सी टू ऐसे करके, बट आप मेनली आप सी रख लेना उसकी जगह। आगे बढ़ते हैं अपन, चलो तो देखो ज्यादा कुछ नहीं है, मेनली अगर आप फॉर्मूलाज ध्यान रखोगे ना तो आप इजीली इसको जो है कंपेयर करके याद रख सकते हो फॉर्मूलाज को। देखो मैं आपको साथ साथ में डेरिवेटिव वाले फॉर्मूला बताऊंगा, फिर इंटीग्रेशन वाले फॉर्मूला बताऊंगा, दोनों कंपेयर कराऊंगा। आपको याद होगा x की पावर अगर n होती है और उसका हम डिफरेंशिएशन करते हैं, मतलब डैश करते हैं, तो क्या होता है, पावर आगे आती है और इसकी वैल्यू में से पावर कम हो जाती है और फिर x का भी डिफरेंशिएशन हो जाता है, ऐसे होता है। अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि अगर इसी चीज का आपसे xn का इंटीग्रेशन पूछ ले, क्या पूछ ले, इंटीग्रेशन, तो क्या होगा, xn as it is रहेगा और अपॉन के अंदर इस पावर के अंदर प्लस वन लग के प्लस सी जुड़ जाएगा। बताओ समझ में आया क्या? जो मैं यहां समझा रहा हूं वो आप ध्यान रखना, आप ये डायरेक्टली ध्यान रखना आप, क्लियर। पावर आगे आती है, पावर में से एक कम हो जाता है, ये तो होता है आपके पास डिफरेंशिएशन। और इसी का अगर इंटीग्रेशन पूछूं तो मैं x की पावर जो होगी उसके नीचे लिख देना है, उस पावर को आपको प्लस वन लगा के और इस पावर में भी प्लस वन करेंगे ना, ये पावर एज इट इज रहेगी, इसमें प्लस वन होगा, नीचे सेम पावर प्लस वन लगा के लिख देना और प्लस सी जोड़ देना, ठीक है। हमने क्या पढ़ा था कि x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो क्या होता है, वन होता है, ठीक है। इसका मतलब अगर केवल यहाँ पर कांस्टेंट पूछा जाए, वन मतलब कांस्टेंट पूछा जाए, तो उसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, x हो जाएगा और प्लस सी। याद करो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन वहां पर जीरो होता था, ठीक है। साइन एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है कितना होता है, कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा हमारे पास, cos x dot d x के लिए साइन एक्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ भाई? साइन एक्स का अगर मैं कहूँ आपसे डिफरेंशिएशन कितना होता है तो आप क्या कहोगे, कॉस एक्स। आप ऐसे रिलेट कर सकते हो इन दोनों को ऐसे करके, हम ऐसे याद रखते हैं इनको उल्टा। साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, उल्टा है ना। कॉस एक्स इधर देखो, ये नेगेटिव नहीं है, एक्चुअल में ऐसे है, ये ये माइनस का साइन यहाँ होता है। कॉस एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है ना वो माइनस साइन एक्स होता है, लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को मैं माइनस कॉस एक्स करके पूछूं आपसे तो आप आंसर क्या बोलोगे, पॉजिटिव बोलोगे। एक जगह साइन माइनस लगाना, कुल मिला के ये ध्यान रख लो आप, है ना। तो कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है, लेकिन वहीं कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, पॉजिटिव साइन एक्स होता है। यहाँ पर पॉजिटिव होता है तो यहाँ नेगेटिव होता है, समझ गए, और यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव होता है तो यहाँ पॉजिटिव होता है, ऐसे उल्टे हैं। जैसे चाहे वैसे याद रख लो, बस आपको याद रखना है। मैं तो आपको ऐसे लिंक बता रहा हूँ इनका, आप ऐसे कैसे करके जोड़ के याद रख सकते हो, ठीक है। आगे देखो, नेक्स्ट आ जाता है टेन एक्स। टेन एक्स का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, और सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है, टेन एक्स होता है। अब ये एक्चुअल में ऐसा है डिफरेंशिएशन, कॉट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है ना वो माइनस कॉसेक एक्स होता है, केवल कॉट एक्स का। अगर यहाँ नेगेटिव लग जाएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ऐसे आप याद रख सकते हो। क्लियर है यहाँ पे? तो कॉट एक्स का कितना हो जाता है आपके पास, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाता है, और कॉसेक स्क्वायर एक्स का क्या हो जाएगा, minus cot x plus c हो जाएगा, ठीक है। सेक सेक एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, sec x dot tan x हो जाएगा, ठीक है। और sec x dot tan x का INTEGRATION क्या हो जाएगा, सेक एक्स हो जाएगा, उल्टा है, जस्ट उल्टा, समझ रहे हो। माइनस कॉसेक एक्स का क्या हो जाएगा, cosec x dot cos x, और इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, कॉसेक एक्स का डिफरेंशिएशन जो होगा वो कितना हो जाएगा, minus cosec x dot cot x. Clear है यहाँ पर, ठीक है। और अगर यही चीज मैं आपसे पूछूं INTEGRATION बताओ cosec x dot cot x का, तो आप क्या बताओगे, माइनस कॉसेक एक्स। ये यहाँ पे माइनस इसलिए इसलिए लगाए हुए हैं इस तरीके से ताकि आप इससे इसको डायरेक्टली रिलेट कर सको कि यार इसका INTEGRATION ये हो गया ऐसे। समझ में आया सभी को? अब ये आपको याद करने पड़ेंगे, उसके लिए कोई ट्रिक नहीं है भाई, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट आ गया है, ओके हाँ। साइन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon root one minus sine square x. Cos inverse x का क्या होता है, ये माइनस का साइन आप यहाँ लगा के रखो, अगर यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस ध्यान रखो आप, minus one upon root minus. Tan x का क्या होता है, one upon one plus x square होता है। कॉट एक्स का क्या होता है, ये प्लस ध्यान रखो, ये यहाँ पे माइनस ध्यान रखो, ठीक है। अब यही चीज उल्टा कर दो, अगर इसका INTEGRATION पूछेंगे तो क्या कहोगे, साइन इनवर्स एक्स। इसका INTEGRATION पूछे आपसे तो क्या कहोगे, minus cosec cos inverse x. इसका INTEGRATION पूछे आपसे तो आप क्या कहोगे, टेन इनवर्स एक्स। इसका INTEGRATION पूछे तो आपसे क्या कहोगे आप, माइनस कॉट। अब आप कहोगे सर ये दोनों वैल्यू तो सेम है, हाँ दोनों वैल्यू सेम है, ये दोनों वैल्यू तो सेम है, हाँ बिल्कुल दोनों वैल्यू। तो इसका जो आंसर होगा भाई, इसका आंसर मैं साइन इनवर्स एक्स लिखूं या माइनस कॉसेक इनवर्स लिखूं, क्या लिखूं? तो ये हम क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से यूज करेंगे ना, क्वेश्चन की डिमांड के अंदर क्या यूज हो रहा है, कौन सी वैल्यू रखनी है, उस हिसाब से आपको ये सोचना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सेक इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon x root x square minus one, ठीक है। और इसी चीज का रिवर्स ये हो जाएगा, कॉसेक इनवर्स एक्स यहाँ प्लस मान लो, यहाँ माइनस मान लो, है ना। और इसका INTEGRATION क्या हो जाएगा, इसका जस्ट रिवर्स ये, ये लिखें कि ये लिखें, ये क्वेश्चन की डिमांड पर डिपेंड करेगा। ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ई एक्स हो जाएगा, और ई एक्स का INTEGRATION क्या हो जाएगा, e x plus c, plus c सब में ध्यान रखना कांस्टेंट होता है। लॉग एक्स का क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स हो जाएगा, और वन अपॉन एक्स का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा, ठीक है। और डिफरेंशिएशन के अंदर देखो a x upon log a का क्या होता है, ए एक्स हो जाता है, ठीक है, याद होगा आपको। देखो अगर ए एक्स का डिफरेंशिएशन पूछ रहा हूं मैं आपसे तो आप क्या कहोगे, a x dot log a कहोगे ऐसे, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। और ये वैल्यू क्या है, a x upon log a है केवल, तो इसका क्या हो जाएगा, ए एक्स हो जाता है। और ऐसे भी याद रख सकते हो, इसका मतलब ए एक्स का INTEGRATION क्या हो जाएगा, A x upon log a हो जाएगा और प्लस सी। बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक। देखो ये सारे फॉर्मूलाज मैंने एक साथ लिखा दिए, आपकी बुक के अंदर जो है स्टार्टिंग में डायरेक्टली फॉर्मूलाज इतने सारे नहीं दे रखे हैं, बट मैंने एक साथ इनको जो है ऐड कर दिया ताकि आपको डायरेक्टली एक बार फॉर्मूलाज याद रहेंगे ना, तो हम डायरेक्टली इनको अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ पर? तो ये कंप्लीट हुआ Introduction Exercise 7.1 के लिए। ये मेनली फॉर्मूलाज पूरे चैप्टर के लिए है, केवल Exercise 7.1 के लिए नहीं है, इसलिए सारे फॉर्मूलाज को आप एक पेज लेना, नोट डाउन करना, पेस्ट करना वॉल पे और रोज मतलब रिवाइज करना, है ना। कुछ दिन के अंदर आपके दिमाग में सेट हो जाएंगे सारे फॉर्मूला। और मेनली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मोर एंड मोर रखना, जितने क्वेश्चंस में इनको अप्लाई करोगे उतना ज्यादा आपके दिमाग में ये रिवाइज होकर सेट हो जाएंगे। क्लियर है यहाँ पे? तो नेक्स्ट हम मिलने वाले हैं किसके ऊपर, आप एक एक बार पॉज कर करके नोट कर लेना, शायद आपकी बुक में डायरेक्टली नहीं दे रखे होंगे ये ना। तो नेक्स्ट हम मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर वन के साथ, देखते हैं क्या दे रखा है उसमें।